Guys, welcome to my channel technical mindset. चलिए देखते हैं कल मार्केट किस पॉइंट पर मोमेंटम करेगी, किस stock में आप ट्रेड कर सकते हो, इसके पीछे का रीजन क्या है। अगर मार्केट को ओपनिंग गैप अप हो तो क्या करें, गैप डाउन हो तो क्या करें, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होती है तो किस साइड मोमेंटम करेंगे, सारे टॉपिक पर हम लोग डिस्कशन करने वाले। Let's see, हम लोगों ने ट्यूसडे को एनालिसिस किया था, जब ये मूवमेंट हुआ था तो मैंने कल एनालिसिस नहीं कर पाई, मैं कल वीडियो नहीं बनाई पाई, कुछ इशू थे, मेरा नेटवर्क अच्छे से वर्क नहीं कर पा रहा था, इसलिए मैं वीडियो नहीं रिकॉर्ड कर पाई। तो हम लोगों ने इस पॉइंट पर एनालिसिस किया था कि अगर मार्केट इस रेंज में रहती है तो हमें कुछ नहीं करना है, ना बाय नहीं सेल, क्योंकि यहाँ जो अगर मार्केट इस बीच में कहीं पे ओपन होती है तो ये जो है स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस एरिया है और ये जो है स्ट्रॉन्ग सपोर्ट एरिया है। आप देखेंगे कि मार्केट सेम 2 डेट से इसी रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो देखना यह है कि कल मार्केट में हम किस प्रकार से ट्रेड कर सकते हैं, कल मार्केट का क्या मूवमेंट हो सकती है। तो अगर कल मार्केट इसी रेंज में कहीं पे ओपन हो जाती है, यहाँ पर 50 से 100 पॉइंट का रेंज है, अगर इसी रेंज में मार्केट कल ओपन हो जाती है 37,500 से लेकर के 37,350 के बीच में, यहाँ पर 150 पॉइंट का रेंज है। अगर इस रेंज में मार्केट ओपन हो जाती है, कुछ देर इसी रेंज में ट्रेड करती है और 37,350 को क्रॉस करती है, इसके नीचे एक 15 मिनट कैंडल को क्लोजिंग देती है, फिर यहाँ पर थोड़ा सा मार्केट होल्ड करे, फिर जब इसको निकालती है इस तरह से, तो हम यहाँ पर सेलिंग करने में इंटरेस्टेड रहेंगे, क्योंकि मार्केट ने लोअर लो बना चुका है। और आप यहाँ पर थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम में देखेंगे तो मार्केट यहाँ पर एक एम पैटर्न भी इस तरह से बना चुका है, तो इसके नीचे एक सेलिंग प्रेशर आ सकती है। सेकेंड पॉइंट जो है, मार्केट ने इसी पॉइंट से ब्रेकआउट लिया था अपसाइड मूव के लिए, तो यहाँ पर मार्केट ने इसे मल्टीपल टाइम टेस्ट कर चुका है, तो हो सकता है कल मार्केट इसे ब्रेक कर दे। तो अगर ब्रेक करती है इस रेंज के नीचे, यहाँ पर एक 15 मिनट कैंडल का क्लोजिंग देती है और इसके लो को निकालती है, तो हम यहाँ पर सेलिंग कर सकते हैं, वो भी फुल क्वांटिटी में। यहाँ पर हमें बहुत अच्छी प्रॉफिट मिल सकती है, क्योंकि नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस है वो बहुत दूर है, हमें यहाँ पर लगभग 300-400 पॉइंट इजीली मिल सकते हैं। ये हमारा पहला सपोर्ट एरिया बनेगा 37,000, तो यहाँ पर हमें 350 पॉइंट का रेंज मिल जाएगा, बहुत अच्छी स्पेस है और हमें यहाँ पर अच्छी प्रॉफिट हो सकती है। अगर ये 37,000 को निकालती है तो आपका नेक्स्ट जो सपोर्ट बनेगा 36,600, तो यहाँ पर हमें लगभग 700-800 पॉइंट का स्पेस है, तो आप यहाँ पर इजीली 400-500 पॉइंट कैच कर पाओगे, क्योंकि ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। तो अगर इसे ब्रेक करती है तो मार्केट में यहाँ पर आपको 500-600 पॉइंट का मूवमेंट मिल सकती है। लेकिन अगर मार्केट मान लीजिए कि इधर कहीं पे ओपन होती है और इस साइड क्रॉस करती है डाउन साइड, तो हम यहाँ पर कुछ नहीं करेंगे। हम यहाँ पर हमारे लिए बेहतर होगा कि मार्केट अगर गैप अप ओपनिंग हो तो इधर कहीं पे एक पॉजिटिव कैंडल बनाए, 38,000 के ऊपर एक 15 मिनट कैंडल का क्लोजिंग दे, फिर कुछ देर इस रेंज में ट्रेड करने के बाद इसके हाई को निकाले तो यहाँ पर हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं, क्योंकि ये जो रजिस्टेंस है बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। 38,400, 38,200, ये सारे जो लेवल हैं बहुत इम्पोर्टेंट नहीं है। तो अगर एक कल 38,000 के ऊपर निकलती है इस रेंज में गैप अप ओपनिंग होने के बाद और इधर एक 15 मिनट कैंडल का क्लोजिंग देती है 38,000 के ऊपर और इसके हाई को निकालती है, तो यहाँ पर हमें बाइंग करना अच्छा रहेगा। हम यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। इसके ऊपर भी हमें 400-500 पॉइंट का रैली देखने को मिल सकता है, क्योंकि ये बहुत से इम्पोर्टेंट लेवल नहीं है। ये थोड़ा स्लोली स्लोली मूव करके अप जा सकता है, फास्ट मूव नहीं कर पाएगा। लेकिन हाँ, यहाँ पर हमें 400-500 पॉइंट का अपर साइड में भी रेंज है, तो हमें वहाँ पर भी अच्छी प्रॉफिट मिल सकती है 400-500 पॉइंट का। I hope you understand my point of view, so hit the like button. And अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे एंड बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दे, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले और कोई भी एनालिसिस एंड लर्निंग का वीडियो आपसे मिस ना हो। हाँ, और अगर मार्केट कहीं गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है, लगभग 200-300 पॉइंट अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है 37,000 के पास या इस पॉइंट के पास में कहीं पे गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है, तो आप यहाँ पे 15 मिनट कैंडल का वेट करिए कि यहाँ पर किस तरह की कैंडल बना रहे हैं। अगर निगेटिव कैंडल बनाती है तो अब फिर यहाँ पर लोअर लो बनाती है तो हम यहाँ पर सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। लेकिन अगर यहाँ पर कोई पॉजिटिव कैंडल बनाती है और इसके हाई को निकालती है तो यहाँ पर हम बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं, क्योंकि ये सपोर्ट जोन है। अगर सपोर्ट जोन के पास गैप डाउन ओपनिंग होती है और 15 मिनट कैंडल पॉजिटिव बना रही है और उसके हाई को निकाल रही है तो मार्केट में एक रिवर्सल का चांस रहता है, तो हमें अच्छी प्रॉफिट मिल सकती है और इस पॉइंट के पास जाकर के मार्केट रेजिस्टेंस ले सकता है। तो इसके आपको 250-300 पॉइंट का स्पेस मिल जाएंगे। तो गैप डाउन में हमें बाइंग के लिए प्लान करना है, गैप अप ओपनिंग हो तो भी हमें बाइंग के लिए प्लान करना है। अगर मार्केट में सेलिंग का एक ही सेंटीमेंट है, अगर मार्केट इस रेंज में ओपन हो जाए और यहाँ पर थोड़ी देर ट्रेड करने के बाद इस तरह से लोअर लो बनाए इस तरह से, और यहाँ पर हमें पैटर्न कंफर्म करें कि मार्केट एक लोअर लो कंफर्मेशन हमें दे चुका है, तो हम वहाँ पर सेलिंग के लिए प्लान कर सकते हैं। I hope आप लोगों को ये सब समझ में आ रहे होंगे। चलिए अभी हम लोग nifty देख लेते हैं। nifty भी सेम banknifty के जैसा ही जाकर के नीचे के लेवल में क्लोजिंग दिया है। बहुत ही अच्छी यहाँ पर भी प्राइस सेक्शन देखने को आपको मिलेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं बड़े टाइम फ्रेम में इसको कन्वर्ट करके, तो यहाँ पर भी एक एम पैटर्न बना चुका है और 17,600 लेवल ये मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुके हैं। तो कल अगर मार्केट इसी रेंज में ओपन होती है, यहाँ पर 50 से 60 पॉइंट का स्पेस है, इस रेंज में कहीं पे ओपन होती है और 17,600 को निकालती है तो आप यहाँ पर सेलिंग का प्लान कीजिए। यहाँ पर एक 15 मिनट कैंडल का क्लोजिंग हो जाने दीजिए और फिर जब इसको लो के निकालो तो आप यहाँ पर सेल कर सकते हो, वो भी फुल क्वांटिटी में, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत अच्छे स्पेस मिल जाएंगे। लगभग 200 पॉइंट का आपको स्पेस मिल जाएगा।
पहला जो आपको सपोर्ट जोन बनेगा ये जोन बनेगा 17,500, फिर जो नेक्स्ट है वो 17,400 350, ये जोन आपका 350, ये जोन आपका सपोर्ट जोन बनेगा। तो लगभग 250 पॉइंट का आपके पास स्पेस है, तो आप यहाँ पर इजीली 150-200 पॉइंट कैच कर सकते हो। nifty में भी बहुत अच्छी स्पेस है सेलिंग के साइड के लिए, लेकिन हाँ फ्लैट ओपनिंग होना चाहिए। अगर मान लीजिए कि गैप अप इस रेंज में ओपनिंग होना चाहिए, इस रेंज में ओपनिंग होना चाहिए। अगर मार्केट कहीं इधर ओपनिंग हो जाती है तो और इसको नीचे निकालते हैं तो हम यहाँ पर सेलिंग के लिए प्लान नहीं करेंगे। हमारा यहाँ पर माइंडसेट अलग हो जाएगा, यहाँ पर हमारा साइकोलॉजी चेंज हो जाएगा। हम इसके नीचे अगर क्रॉस करते भी है तो सेलिंग का प्लान नहीं करेंगे, हम प्राइस एक्शन देखेंगे तो ही हम प्लान करेंगे सेलिंग के लिए। अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग हो जाती है और इसके ऊपर एक 15 मिनट कैंडल का क्लोजिंग दे देती है 17,800 के ऊपर, इस रेजिस्टेंस के ऊपर अगर मार्केट एक 15 मिनट कैंडल का क्लोजिंग दे देती है गैप अप ओपनिंग के बाद और इसके हाई को निकालती है तो हम यहाँ पर बाइंग कर सकते हैं। इसके पास भी बहुत अच्छी स्पेस है, अप साइड में भी लगभग 200 से 150 पॉइंट का स्पेस है। 17,800 के बाद ये जो है जोन है ये स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है 17,900, फिर 17,950, ये 2 पॉइंट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो यहाँ पर आपको 100 से 150 पॉइंट का स्पेस मिल जाएंगे। कब? जब मार्केट गैप अप ओपनिंग हो इधर कहीं पे, आप 17,800 के बाद पास में यहाँ पे एक 15 मिनट कैंडल क्लोज करें फिर इसके हाई को निकाले तो आप यहाँ पर बाइंग के लिए प्लान कर सकते हैं। लेकिन अगर मार्केट कहीं गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है 100 पॉइंट 50 पॉइंट इस रेंज के पास अगर कहीं पे गैप डाउन ओपनिंग हो जाती है 17,500, 17,520 या 30, तो आप यहाँ पर सेलिंग का प्लान मत कीजिए, 15 मिनट कैंडल का वेट कीजिए। अगर ग्रीन कैंडल बनाती है और इसके हाई को निकालती है तो आप यहाँ पर बाइंग के लिए प्लान कीजिए, क्योंकि ये सपोर्ट जोन है। तो यहाँ पर सेलिंग करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है, क्योंकि इतना जो गैप डाउन हुआ उसके चलते आपका यहाँ पर प्रॉफिट जा चुका होगा। तो आप मार्केट में रिवर्सल का वेट कीजिए। अगर मार्केट में रिवर्सल कैंडल आपको दिखती है, कोई पॉजिटिव कैंडल बुलिश कैंडल दिखती है तो आप वहाँ पर बाइंग का प्लान कीजिए। चलिए अभी हम लोग कुछ stock देख लेते हैं। पहला stock है NTPC, बहुत अच्छी प्राइस सेक्शन NTPC में बना है बाइंग के लिए। कल अच्छी मूव किया था, आज इसने हॉल्ट कैंडल बनाया है। 50 से 60 पैसे का यहाँ पर गैप अप ओपनिंग हो जाए तो 142.30 के ऊपर हम लोग बाय कर सकते हैं। मात्र 50 पैसे का स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट आपको ये 1:2 से भी ज़्यादा दे सकती है, क्योंकि यहाँ पर 45 150 के जो है राउंड लेवल है, ये बहुत ही नज़दीक में, तो ये इस हाई को भी टच करने का कोशिश कर सकता है। तो ये एक दिन में आपको बहुत अच्छी मूव देख सकता है, क्योंकि यहाँ पर एक बहुत अच्छी रेंज ब्रेकआउट दिया है। तो ये अभी अपना टारगेट पूरा नहीं किया है, तो ये 150 के पास में जाकर के रजिस्टेंस ले सकता है। तो इसके पास अभी भी स्पेस है, आप यहाँ पर कल ट्रेड कीजिए, बहुत अच्छी प्रॉफिट होगी। नेक्स्ट stock है वो है भारतीय एयरटेल। भारतीय एयरटेल लगातार अप मूव कर रही थी, लेकिन अभी थोड़ा सा इसमें सेंटिमेंट निगेटिव हो चुका है, तो यहाँ पर थोड़ा सा हमें सेलिंग के लिए प्लान करना पड़ेगा।
आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर एक लोअर लो कंफर्म कर चुका है। यहाँ पर एक बिग कैंडल बनाने के बाद यहाँ पर 2 डेज होल्ड किया है। तो अगर कल ये फ्लैट ओपन होती है 688 को निकालती है तो हम यहाँ पर सेल कर सकते हैं। मात्र 2 रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट आपको 1:2 से ज़्यादा मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर ये 675 का हाई यहाँ पर टच कर सकता है। तो इसके पास बहुत अच्छी स्पेस है, आपको अच्छे टारगेट मिल जाएंगे। नेक्स्ट stock है नेस्ले इंडिया। नेस्ले इंडिया में बहुत अच्छी प्राइस सेक्शन यहाँ पर बना हुआ है। आप देखेंगे कि मार्केट में एक नेस्ले इंडिया में यहाँ पर एक कंफ्यूजिंग कैंडल बनाया हुआ है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर 300 पॉइंट का यहाँ पर एक रेंज बनाया हुआ है। तो कल अगर ये फ्लैट ओपन हो जाए या gap up and gap down opening हो जाए तो अगर 19,600 के ऊपर निकलती है तो हम यहाँ पर बाइंग का प्लान कर सकते हैं। लेकिन अगर 19,300 के नीचे निकलती है तो हम यहाँ पर सेलिंग का प्लान कर सकते हैं। जिस तरफ निकले उस तरफ का हमारा यहाँ पर ट्रेड होगा। दोनों तरफ से आप 150 पॉइंट का स्टॉप लॉस रख सकते हैं। दोनों तरफ का टारगेट आपको 1:2 मिल सकता है। नेक्स्ट stock है टेकिम। टेकिम में भी बहुत अच्छी यहाँ पर सेलिंग साइड का प्राइस सेक्शन बना हुआ है। आप यहाँ पर देखेंगे कि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन के यहाँ पर ब्रेक करने के बाद मार्केट 2 डेज यहाँ पर होल्ड किया है। तो कल अगर ये फ्लैट ओपन हो जाए 1378 को निकाले तो हम यहाँ पर सेल कर सकते हैं। मात्र 3 रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट आपको 1:2 से ज़्यादा मिल सकता है। नेक्स्ट stock है यूपीएल। यूपीएल में भी बहुत अच्छे प्राइस सेक्शन यहाँ पर बना हुआ है। लगातार डाउन साइड में ट्रेड कर रहा है, लगातार लोअर लो यहाँ पर बनाते चला जा रहा है। तो कल अगर ये फ्लैट ओपन होती है और 705 को निकालती है तो हम यहाँ पर सेल कर सकते हैं। मात्र 3 रुपये 2 रुपये का स्टॉप लॉस रहेगा। टारगेट आपको यहाँ पर 1:2 से ज़्यादा मिल सकती है, क्योंकि ये लगातार लोअर लो बना रहा है। और यहाँ पर ये 680 के पास में आकर के ये एक सपोर्ट ले सकता है। तो यहाँ पर आपके पास बहुत अच्छी स्पेस है, तो आप यहाँ पर ट्रेड करें, बहुत अच्छी प्रॉफिट मिल सकती है। I hope you understand my point of view, so hit the like button. And अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे एंड बेल नोटिफिकेशन को भी प्रेस कर दे, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। Thanks for watching this video till end.